आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल पे। तो देखिए, आज बनाने जा रहे हैं ये cham cham. ये आप जैसे कोई भी आकृति में आप ले सकते हैं, जैसे रसगुल्ला बना सकते हैं, cham cham बना सकते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ गैस के ऊपर दूध रख दिया है। तो एक लीटर से एक के जी से थोड़ा सा कम ही है ये दूध। जो भी आपके घर में दूध आता है वो दूध ले लीजिए। दूध में एक बॉईल आ गई है। बॉईल आने के बाद में दूध को सात आठ मिनट मैंने यहाँ ठंडा होने के लिए रख दिया है। इस तरीके से अंगुली टच करके देख लीजिए कि अंगुली टच हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। तब आप विनेगर और विनेगर में जैसे दो चम्मच विनेगर है तो उसमें दो चम्मच पानी डाल के और थोड़ा थोड़ा इस तरीके से डालते हुए मिक्स कर दीजिए। ये मैंने पूरा डाल दिया है विनेगर और पानी और ये देखिए ये अच्छे से फट भी गया है। तो यहाँ पनीर बन की तैयारी हो गई है। तो कोई भी आप कपड़ा ले लीजिए कॉटन का और इसमें इसको इस तरीके से छान लीजिए। तो ये बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है तो क्या होगा, पनीर बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनेगा, पनीर एकदम सॉफ्ट और अच्छा बनेगा। तो यहाँ मैंने ठंडा पानी डाल के अच्छे से इसको धो लेना है, चार पांच बार ठंडा पानी डाल देना है। अच्छे से धो के इस तरीके से इसको दबाते हुए जैसे लास्ट में देखिए वाइट दूध आने लग जाता है, ये देखिए इस तरीके से, तब तक आपको इस तरीके से दबा लेना है। पूरा बहुत ज़्यादा दबा के भी इसका पानी नहीं निकालना है। तो पनीर बन की तैयारी हो गई। यहाँ डाल लेते हैं चाशनी के लिए चीनी। दो कप से थोड़ी सी कम मैंने चीनी डाली है। एक कप पानी डाला है और चाशनी को रख दिया गैस पे। चाशनी उधर हो गर्म हो रही है, तब तक यहाँ पनीर को हथेली की सहायता से अच्छे से इसको मैश कर लेते हैं। एकदम चिकना कर लिया है। चिकना होने के बाद में जैसे अपन खाना खाते हैं उसी चम्मच से मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला है और एक चुटकी मैंने डाला है बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डाला है, बेकिंग सोडा नहीं, तो बेकिंग पाउडर डाला है और डाल के अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला, उसकी जगह आप एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और एक चम्मच आप मैदा भी डाल सकते हैं। जैसे अपन खाना खाते हैं उसी चम्मच से डाला है। चम्मच बड़ी या छोटी उस हिसाब से आप देख लीजिए। आपको इस जगह ऐसा लगे कि ये ज़्यादा सॉफ्ट है तो आप आधी चम्मच आप इसके अंदर जैसे सूजी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए अच्छे से वापस से मिक्स करके इस तरीके से मैं सिलेंडर शेप में दे रही हूँ। और थोड़ा सा मैंने क्या करा, बड़ा बना लिया। आप थोड़ा थोड़ा जैसे cham cham बना रहे हो थोड़ी सी छोटी बनाइए। तो यहाँ देखिए चाशनी अच्छे से बॉईल आ गई है चाशनी में।
चीनी बीच में आप चला दीजिए चाशनी में, क्योंकि चीनी नीचे तले में चिपक जाती है। तो बीच बीच में चलाते हुए चाशनी बॉईल आ गई है। पहले एक डाल की cham cham देख लीजिए, चार पाँच मिनट एक को पका लीजिए, वो नहीं फटा है। जैसे आपको लग रहा है कि फट फट रहा है ये, तब आप थोड़ा सा इसमें कॉर्नफ्लावर या मैदा और डाल के मिक्स कर लीजिए। इसमें कोई भी लाइन वगैरह नहीं आनी चाहिए, एकदम गोल, एकदम ये चिकनी होनी चाहिए। यहाँ देखिए मैंने पाँच मिनट प्लेट लगा के पका लिया था। अब इसमें मैंने आपको दिखाई थी एक गिलास जितनी बड़ी जैसी ये लोटी है, उनसे मैं पानी डाला है चम्मच में डाल के। तो एक लोटी मैंने पानी डाला है। ये पानी बहुत ज़्यादा गर्म है, एकदम बॉईल करा हुआ पानी है। ठंडा नहीं डालना है और एक साथ नहीं डालना है, क्योंकि इस तरीके से इसमें बॉईल बनी रहनी चाहिए। एक ये बीच में ऐसा नहीं कि अपन ठंडा पानी डाल दिया और ये बॉईल होता होता ये कम हो गया, कम नहीं होना चाहिए, बराबर चलना चाहिए। तो ये देखिए एक घंटे मैंने पहले डाला था और चार पाँच मिनट के बाद में मैंने एक लोटी और पानी डाल देती हूँ। इस तरीके से डालती हूँ, जैसे थोड़ा थोड़ा पानी और थोड़ी सी बीच में से नीचे से चाशनी लेती हूँ साथ में। और ये देखिए, और हल्के हल्के हाथों से ऊपर से चम्मच से इस तरीके से आपको घुमाना है, क्योंकि पहली चाशनी में पानी बहुत कम डाला हुआ है। तो आप बीच में देख लीजिए कहीं चाशनी गाढ़ी ना हो जाए। इस तरीके से बीच बीच में आप पानी डालते रहोगे तो चाशनी एकदम सॉफ्ट ये पतली होती रहेगी और इस जैसे cham cham के अंदर, रसगुल्ले के अंदर आराम से चाशनी एब्जॉर्ब हो जाएगी, चाशनी बैठ जाती है। यहाँ ठंडा पानी लिया है कटोरी में और इसमें ये डाल के देख लेते कि कटोरी में नीचे जाके बैठ रहा है तो ये पक्की तैयारी हो गया। दस मिनट ठंडा हो जाए, ठंडा होने के बाद में आप ये खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं।
तो ये देखिए, ठंडा होने के बाद में आप निकाल के और इसको कोई भी प्लेट में डाल लीजिए और ऊपर से कोई भी ड्राई फ्रूट या आप चांदी का वर्क लगा सकते हैं या ऐसे भी आप खा सकते हैं। तो इसकी जाली देखिए कितनी अच्छी जाली बनी है इसकी और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। जैसे एक पर पूरी चाशनी निकाल के आप चाशनी में वापस डालोगे तो वापस से ये उसी शेप में आ जाता है। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।